स्वागत है आपका ए आर kahaniyan में बाप बेटी की एक हृदयस्पर्शी कहानी। एक घर में एक बेटी ने जन्म लिया। जन्म होते ही माँ का स्वर्गवास हो गया। बाप ने बेटी को गले से लगा लिया। रिश्तेदारों ने लड़की के जन्म से ही ताने मारने शुरू कर दिए। पैदा होते ही माँ को खा गई मनहूस, पर बाप ने कुछ नहीं कहा। अपनी बेटी को बेटी का पालन पोषण शुरू किया। खेत में काम करता और बेटी को भी खेत ले जाता, काम भी करता और भाग भाग कर बेटी को भी संभालता। रिश्तेदारों ने बहुत समझाया कि दूसरा विवाह कर लो, पर बाप ने किसी की नहीं सुनी और पूरा ध्यान बेटी की ओर रखा। बेटी बड़ी हुई, स्कूल गई, फिर कॉलेज, हर क्लास में फर्स्ट आई। बाप बहुत खुश होता, लोग बधाइयाँ देते। बेटी अपने बाप के साथ खेत में काम करवाती, फसल अच्छी होने लगी। रिश्तेदार ये सब देखकर चिढ़ गए। जो उसको मनहूस कहते थे वो सब चिढ़ने लग गए। लड़की एक दिन अच्छा पढ़ लिख कर पुलिस में एस पी बन गई। एक दिन किसी मंत्री ने उसको सम्मानित करने का फैसला लिया और समागम का बंदोबस्त करने के आदेश दिए। समागम उसके ही गांव में रखा गया। मंत्री ने समागम में लोगों को समझाया कि बेटा बेटी में फर्क नहीं करना चाहिए। बेटी भी वो सब कुछ कर सकती है जो बेटा कर सकता है। भाषण के बाद मंत्री ने लड़की को स्टेज पर बुलाया और कुछ कहने को कहा। लड़की ने माइक पकड़ा और कहा, मैं आज जो भी हूँ अपने पिता की वजह से हूँ, जो लोगों के ताने सह कर भी मुझे यहाँ तक ले आए। मेरे पालन पोषण के लिए दिन रात एक कर दिया। मैंने माँ नहीं देखी और ना ही कभी अपने पिता से कहा कि माँ कैसी थी, क्योंकि अगर मैं पूछती तो पिता को लगता कि शायद मेरे पालन पोषण में कोई कमी रह गई। मेरे लिए मेरे पिता से बढ़कर कुछ नहीं। पिता सामने लोगों के बैठकर आंसू बहा रहा था। बेटी की भी बोलते बोलते आंखें भर आई। उसने मंत्री से पिता को स्टेज में बुलाने की अनुमति ली। पिता स्टेज पर आया और बेटी को गले लगाकर बोला, रोती क्यों है बेटी, तू तो मेरा शेर पुत्र है। तू ही कमजोर पड़ गया तो मेरा क्या होगा। मैंने तुझको सारी उम्र हंसते देखना है। बाप बेटी का प्यार देखकर सबकी आंखें नम हो गई। मंत्री ने बेटी के गले में सोने का मेडल डाला।
लड़की ने मेडल उतारकर बाप के गले में डाल दिया। मंत्री ने कहा, ये क्या किया? तो लड़की बोली, मेडल को उसकी सही जगह पहुंचा दिया और कहा, इसके असली हकदार मेरे पिताजी हैं। समागम में तालियां बज उठी। यह उन लोगों के लिए सबक है जो बेटियों को चार दीवारी में रखना पसंद करते हैं, पर ये फूल बाहर खिलेंगे अगर आप पानी डालकर इन फूलों की देखभाल करेंगे।
तो आप सबको आज की कहानी कैसी लगी, कृपया कर कमेंट में बताएं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।